Hello everyone, welcome to Trustified, India's first and only 100% blind testing certification program और आज के वीडियो में हम लोग review करेंगे Muscle Blaze Biozyme का Performance Whey Protein ठीक है, इसका ISO 0 का review अलड़ी कर चुका हूँ बाट maximum लोगों की demand थी कि Biozyme Performance Whey Protein को भी आप review करें क्योंकि ये Biozyme का सबसे सस्ता variant है देखिए, मैं चाता था कि मैं ISO को पहले डालूँ अपने चैनल पे पर जैसे से report आती मैं वैसे वैसे जो है reviews डालते आता हूँ तो unfortunately इसकी जो report है वो थोड़ी late आई है इसलिए से आज cover कर दूँगा और start करने से पहले guys कुछ बहुत important चीज़ आपको बताना चाहता हूँ देखिए, कुछ videos ऐसे थे जो trusty fight पे पहले आ जाने चाहिए थे पर वो आए नहीं actually इस समय के बाद वो live हुए और कुछ videos ऐसे हैं already आप लोगों से commit किये गए हैं पर अभी तक नहीं आए actual में हुआ क्या है कि मेरे तरफ से सारी planning बिगड़ गई और उसके बिगड़ने का reason है कि मेरे family में कुछ emergency, medical emergency हो गई तो इस चक्कर में guys apologies very much क्योंकि कुछ videos जो पहले आज आने साही थे वो बाद में आया और कुछ videos जो मैंने commit किये हुए हैं वो अभी तक आये नहीं है पर अभी से next week से मैं कोशिश करूँगा कि जो भी commitments मैं आपको दूँगा उन committed dates पर ही मैं सारे videos जो है कर दूँ तो guys ये थोड़ा चीज आपको बताना चाता था और जैसे कि मैं अपने सारे ट्रस्टिफाइड वीडियो में बोलता हूँ कि हम लोग 100% blind testing कराते हैं हम लोगोंने ये जो box है muscle blaze biozine performance वे ये muscle blaze की ही website से order किया था हम नाम change करके order करते हैं cash on delivery नहीं करते हैं कोई भी discount code नहीं लगाते और हमें जैसी product receive होता है हम उसका एक uncut unboxing video shoot करते हैं जिसमें हम लोग ये दिखाते हैं कि जो batch number हमें मिला है वही batch number जो है laboratory में हमने testing के लिए दिया है इसलिए आपको हमारे lab test report में साफ साफ batch number भी दिखेगा और packing details में ये दिखेगा कि lab को trade pack डबबा मिला है lab को trade pack डबबा मिला है इसका मतलब होता है lab को original sealed pack box मिला है दो box हम इसलिए order करते हैं क्योंकि एक जाता है lab में testing के लिए दूसरा हम अपने पास future reference के लिए रखते हैं ठीक है guys तो अब time waste नहीं करेंगे और शुरू करते हैं अपने review के साथ तो biozyme whey protein की ingredients आप लोगों को मेरे screen पर दिखे रहा होगा ये basically एक concentrate based way है majority of the protein इसमें आपको concentrate based way से जो है दिया गया है और साथी साथ थोड़ा बहुत इसमें whey powder का भी इस्तमाल किया गया है तो biozyme का ये सबसे सस्ता range इसलिए है क्योंकि इसमें whey protein concentrate और whey powder के थुरू आपको जो है protein percentage company आपे offer की है और filtration method इन लोगों ने disclose नहीं किया है बट concentrate based way में आपको filtration method की चिंता करने की ज़रूत नहीं है क्योंकि जो ion exchange होता है जो chemical method होता है वो typically जो है whey protein isolate में इस्तमाल किया आता है तो क्योंकि filtration method disclose नहीं है इसलिए उसके बारे में आप tension मत लीजे और अब हम सीधे आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपनी analysis के बारे में तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हमारे lab analysis में ये पाया गया है कि इसमें 70.77% protein है जो कि around 25.4 grams per serving हो है मतलब company 25 grams per serving claim करती है हमारे lab test report के अनुसर वो 0.4 grams extra पाया गया है तो हम मोटा मोटा ये consider करेंगे कि protein जितना company claim करती है उतना analysis में पाया गया है बात कर लेते हैं carbohydrate की तो carbohydrate company claim करती है 8.4% याने कि 3.02 grams per serving हमारे analysis के दौरान वो slightly higher पाया गया है थोड़ा सा higher पाया गया है वो पाया गया है लगभग 13% company claim करती है 8.4% हमारे analysis में ये पाया गया है 12.8% जो होता है 4.61 grams per serving company का per serving carbohydrate claim है 3.02 grams हमारे lab analysis के दौरान वो slightly higher पाया गया है 4.61 grams per serving पाया गया है fats की बात कर लेते हैं तो fat company claim करती है 5.5% याने की 1.98 grams per serving हमारे analysis के दुरान ये पाया गया है 5.64% जो की around semi होता है थोड़ा सा जाधा हुआ 2.03 grams per serving हमारे analysis के दुरान पाया गया है तो जैसे की हम testified में करते हैं कि level 1, level 2 और level 3 तीनों level की testing करते हैं पर level 2 पे हम तभी proceed करते हैं जब level 1 testing जो की macro accuracy की होती है उसे किसी product ने pass किया है और यहाँ पे मोटा मोटा इस product ने जो है level 1 की testing को pass किया है इसलिए हम level 2 के बारे में आप बात करेंगे level 2 में हम amino profiling जो है चेक करते हैं तो आप मेरे screen पे पूरी detailed amino acid profiling देख पा रहे होंगे कोई भी amino acid जो है इसमें बहुत जादा नहीं पाया गया है बहुत कम नहीं पाया गया है जिससे हम यह अंदाजा लगा सकते हैं कि amino spiked product यह नहीं है देखिए वैसे तो muscle blaze किसी भी product में अपनी amino acid profile disclose नहीं करता पर मैं अपने future videos के लिए बता दे रहा हूँ कि कभी भी आप lab test करवाएंगे ना जब amino acid report का तो कोई भी amino acid एकदम same नहीं आती जो company claim करते हैं इन्होंने claim नहीं किया है पर future में कोई भी company अगर अपना amino acid का पुरा break up दे रखी है और आप उसे मेरी report से match करेंगे तो एकदम same same हर amino acid match नहीं करेगा थोड़ा बहुत उपर नीचे deviation चलता है तो हमें मोटा मोटा ये देखना है कि जो amino acid profile है वो balanced है एक whey protein की naturally occurring amino acid profile की तरह ही है बहुत ददा deviation नहीं है कोई बहुत ददा extreme high end पे नहीं पाया गया है कोई बहुत ददा extreme low end पे नहीं पाया गया है ये हमें देखना है जिससे हम ये proof कर पाएंगे कि ये amino spike product है या नहीं और एक चीज़ और guys बहुत लोग request कर रहे हैं कि मैं जो है अपनी report summary में amino acid profile का भी पूरा आप लोगों को result शो करूँ तो आज से इस product से मेरे जितने भी future videos आएंगे उसमें मैं अपनी report summary में जो मेरे lab में amino acid profile पाया गया है हर एक amino acid कितना कितना पाया गया है वो पूरा लिख दूँगा ताकि अगर आप लोगों को देखना है तो आप लोगों देख सकते हैं तो ग्यास क्योंकि इस product ने level 2 पास कर लिया इसलिए हम level 3 के बारे में बात करेंगे जो heavy metals testing के लिए होता यह basically आपके safety के लिए होता है product में heavy metal कहीं exceeded limit में तो नहीं पाया गया है यह जानने के लिए हम करते हैं तो जैसे कि आप मेरे screen पे देख सकते हैं इसमें कोई भी heavy metals जो है बहुत जादा limit में नहीं पाया गया है सारे heavy metal जो है FSSAI permissible limit के अंदर है तो यह product absolutely safe है आपे consumption के लिए with regards to heavy metals तो यह level 3 भी पास करता है और क्योंकि यह product हमारे level 1, level 2, level 3 तीनों level को pass करता है इसलिए यह हमारी तरफ से pass product है और अगर आप इसका result देखना चाहते हैं तो हमारे website में जाके pass और fail जो tab है वहाँ पे click करके इसकी पूरी report समरी देख सकते हैं including detailed amino acid analysis और हमारे website पे एक और tab है certified brands जहां पे भी आपको यह product देखेगा क्योंकि यह product ट्रस्टी फाइट के थूरू certified है तीनों level इसने pass कर लिए है इसलिए यह जो है ट्रस्टी फाइट के थूरू certified है अब guys कुछ चीज़े please मैं चाता हूँ आप फिर से सुन ले I know video थोड़ा लंबा हो रहा है अच्छा सा protein supplement खरी दे और सबसे ज़ादा अगर आप लोग मुझे support करना चाहते है तो आप लोग बस एक काम करिए जो कि donation से भी उपर है और वो है कि आप please मेरा channel subscribe करें अभी भी लोगों ने channel subscribe नहीं किया है लोग videos देख लेते हैं पर subscribe नहीं करते please guys ये testing बहुत ज़ादा महंगी होती है और हम लोगों ने अपने सारे resources almost spend कर दी है खतम हो गए हैं तो please अगर आप लोगों को support करना है तो हमारा channel subscribe कर ले monetization के तुरू हमें सबसेदा पैसा मिलता है जो हमें help करेगा अपने testing को fund करने के लिए तो असे ता हमें support कर सकते हैं कि हम हर product का affiliate link create करते हैं जो कि कोई भी create कर सकता है तो आप हमारे अफिलियेट link के थ्रू जो है इस product को खरीदना चाहें तो खरीदे अगर इसे खरीदना हो तो अगर नहीं खरीदना चाहते हैं के पास extra पैसा है डोनेट करने के लिए not for students ठीकी गास तो आज के वीडियो में अब और जादा टाइम आपका नहीं लूँगा अगर आपको अपना product vote करना है कि मैं आपका vote किया हूँ product टेस्ट करूँ तो आप vote कर सकते हैं पर फिलहाल के लिए भी voting system डाउन है क्योंकि हम उसे अपग्रेट कर रहे हैं आपके better experience के लिए पर एक दुद दिन ने वो चालू हो जाएगा तो आप vote कर सकते हैं based on number of votes हम लोग definitely आपके request लेंगे बहुत सारे product solidary testing में हैं और अब मैं क्योंकि काम पर वापस आगया हूँ तो जल्दी से जल्दी आप लोगों के लिए सारे product के reviews cover कर दूँगा तो गयाज उम्मीद करता हूँ आप लोगों को इस product का review अच्छा लगा हो और गया अच्छा लगा है तो please हमें support करीए आपके support की हमें बहुत ज़रूँ थे ताकि हम supplement industry को change कर पाए choose safe guys and be safe thank you